हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका स्वागत है हमारे में। आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि अगर आपको अपना नेम, Father's Name या डेट ऑफ बर्थ करेक्ट करानी है तो उसके लिए जो नया प्रोसीजर है वो क्या है। ये प्रोसीजर जो है वो 2022 में लॉन्च किया गया है और इसे जनहित गारंटी एक्ट के थ्रू जो है वो परफॉर्म किया जाता है। इससे संबंधित एक वीडियो हम पहले भी दे चुके हैं आपको कि जनहित गारंटी एक्ट में आप अपना रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हैं, पासवर्ड सेट कैसे कर सकते हैं। तो वो वीडियो आपने अगर नहीं देखा है तो अगर तो उसमें पहले देख करके आपको रजिस्ट्रेशन करके आपको अपना पासवर्ड हासिल करना होगा। तो उसको बनाने का तरीका मैंने पिछले वीडियो में समझाया है। मैंने उस वीडियो का लिंक जो है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, ताकि अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो यहाँ के डिस्क्रिप्शन से आप जा कर के उसे देख सकते हैं। उस लिंक से पहले आप उस वीडियो को देख करके पासवर्ड सेट कर लें, उसके बाद फिर ये वीडियो आपके काम आएगा। तो देखिए इसमें क्या है, सबसे पहले आप जो है वो BTEUP की साइट पे जाएंगे। वहाँ पे आपको ऊपर जो है मेन्यू में कई सारी ये चीज़ें दिखाई देंगी। इसमें जो ई सर्विसेज हैं जनहित वाली, इसको आप जो है वो खोलेंगे और इसमें जनहित गारंटी एक्ट जो दिख रहा है उसके ऊपर आप चले जाएंगे। ये वाला ऑप्शन जो है वो सेलेक्ट कर लेंगे। अब नीचे देखिए इसमें जो है वो स्टूडेंट, अब जो ये ऑप्शंस आएंगे यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस आएंगे। मैंने बताया था पिछले वीडियो में भी, किसी को भी क्लिक करेंगे तो ये आपसे लॉगिन करने के लिए कहेगा। तो लॉगिन करने के लिए आप क्या करेंगे, एनरोलमेंट नंबर डालेंगे और पासवर्ड, पासवर्ड वही जिसका जो पिछले वीडियो में देख के आपने बनाया है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, वो ये दोनों एंट्री करके आप लॉगिन कर देंगे तो आप जो है वो इसके अंदर पहुंच जाएंगे। अंदर पहुंचने पर देखिए इसमें आपको स्टूडेंट राइट्स इस तरह का सेक्शन मिलेगा और सेवाएं छात्रों के लिए, इसमें आप क्लिक करेंगे तो आपको ये ई सेवाएं जो हैं वो काफ़ी सारी यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। ये देखिए यहाँ पे जो है वो राइट साइड में आपको issuance of transfer certificate, migration certificate, caution money लेना है, character, provisional, diploma, rectification of marksheet, issuance of provisional certificate, duplicate marksheet. तो रेक्टिफिकेशन ऑफ Marksheet इसमें आपको सुधार करना है तो इसमें आप चले जाएंगे। जब इसमें जाएंगे तो देखिए यहाँ पे आपका जो इन्फॉर्मेशन है जो पड़ी है इसमें पहले से वो दिखाई देने लगेगी। एनरोलमेंट नंबर आपका दिखाई देगा और सेलेक्ट रेक्टिफिकेशन टाइप, क्या सेल आपको सुधार करना है। तो अभी देखिए इसमें ऑप्शन में केवल यही आ रहा है, name, Father's Name, date of birth correction. इसके अलावा अगर आप कुछ करेक्शन करना चाहते हैं तो वो इस समय नहीं पॉसिबल है। केवल यही एक ऑप्शन है जिसमें कि आप ये तीन चीज़ें बदल सकते हैं। फिर नीचे देखेंगे तो आपको करंट जो डिटेल्स हैं वो दिखाई देंगी यहाँ पर आ, आकर के।
करंट स्टूडेंट डिटेल्स मतलब क्या नाम, Father's Name और डेट ऑफ़ बर्थ अभी पड़ी है। उसके बाद नीचे आपको दिखाई देगा कि क्या आपको करेक्ट करना है। तो क्या करेक्ट करना है वो आप लिख देंगे नीचे। उसके बाद डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ेंगे आपको, जैसे अपने नाम या डेट ऑफ़ बर्थ के सपोर्ट में हाई स्कूल का सर्टिफिकेट है वो अपलोड करना है और फिर उसके बाद यहाँ से ओके कर देंगे। यहाँ से ओके करने के बाद ये जो आपकी एप्लीकेशन है ये आपके कॉलेज के लॉगिन में चली जाएगी। कॉलेज के लॉगिन में जो है वहाँ से फिर चेक किया जाएगा कि आपने जो करेक्शन के लिए रिक्वेस्ट करी है वो वाजिब है या नहीं, वो मतलब सही है या नहीं, क्योंकि ऑर्डर इस तरह का आया है कि आपके वर्तनी में अगर संशोधन है तो वो किया जाएगा, पूरा नाम चेंज नहीं किया जाएगा। जैसे मान लिया सपोज़ करिए इसका मतलब ये हुआ जा करके कि अगर नाम जो है वो जैसे मान लिया सपोज़ करिए राम लाल है, तो राम लाल का राम पाल नहीं हो सकता, ठीक है ना, लाल और पाल अलग अलग शब्द हैं। अब यह है कि राम लाल में लाल की स्पेलिंग एल ए एल ई हो गई है, लाल की जगह लाले हो गया है, तो ई हटाया जा सकता है। वर्तनी मतलब बोलने में जो चेंजेस हो जाते हैं, स्पेलिंग लिख जाती है। जैसे मान लिया सपोज़ करिए मैं अपने नाम में ही बताऊं अगर आपको, तो जैसे कहीं जैसे मेरा नाम विवेक सिंह राठौर है तो R A T H O R कहीं कहीं पे ऐसा देखने को मिलता है, कुछ लोग इस तरह लिखते हैं R A T H O R, और कहीं कहीं पे इस तरह भी देखने को मिलता है कि R A T H O R E ऐसे लिखते हैं। तो राठौर में मान लिया मैं इस तरह ही लिखता हूँ और लिखा लिख इस तरह से गया है, तो उस केस में ये वर्तनी का संशोधन माना जाएगा। इसकी इसको अगर आपने अप्लाई किया है तो ये कॉलेज में फॉरवर्ड कर दिया जाएगा और फिर BTEUP में Marksheet में फिर उसके बाद बोर्ड में चला जाएगा और वहाँ से आपकी Marksheet और डिप्लोमा में फिर ये करेक्शन हो करके आएगा। तो ये नेम और डेट ऑफ बर्थ और Father's Name करेक्शन का प्रोसीजर है। आगे भी अगर Marksheet या उसमें आपको कोई संशोधन का मौका मिलता है तो यही ऑप्शन, यही तरीका आपको करना पड़ेगा। बस यहाँ पर क्या किया जाएगा, आपको ऑप्शन और बढ़ा दिए जाएंगे कि मोबाइल नंबर भी संशोधन हो सकता है या ईमेल आईडी भी संशोधन हो सकता है, तो इसलिए जो है वो ये इतना कर रहे हैं यहाँ पे। अब देखिए आप कहोगे कि पूरा क्यों नहीं चेंज कर सकते हैं, तो देखिए पूरा नाम बदलना या पूरा फादर नेम बदलना ये सब चीज़ें जो हैं अलाउ नहीं हैं, क्योंकि इनसे फिर फ्रॉड होने के चांस रहते हैं। अब कहे कोई कि मेरी फ़ोटो भी अपलोड कर बदलनी है, तो इस तरह से बदल बदल के फिर ये एक मतलब बहुत सारा एक तरह से कॉन्फ्लिक्ट टाइप के हो जाएंगे, कई सारी चीज़ें मिक्सअप हो जाएंगी और फिर उसमें फ्रॉड होने के चांसेस रहते हैं। इसलिए केवल वर्तनी में संशोधन उसका जो है वो अलाउ किया गया है। इसीलिए मैं फ़र्स्ट ईयर के बच्चों से कहता हूँ कि जब भी उनका एनरोलमेंट नंबर हो, एनरोलमेंट कराया जा रहा हो, तो वो खुद प्रेजेंट होकर के अपनी चीज़ों को चेक करें। अक्सर ऐसा देखा जाता है कि एनरोलमेंट या ये चीज़ें जब करी जाती हैं कॉलेज में, बच्चे आते ही नहीं हैं, बच्चे रहते हैं घर पे, कोई फ्रेंड उनका जो है वो इस तरह की चीज़ें देख लेता है जा कर के। जाहिर सी बात है दूसरा स्टूडेंट अगर उसमें हेल्प कर रहा है आपकी तो वो उतने मनोयोग से नहीं देखेगा उस चीज़ों को, और इस वजह से ये गलतियाँ हो जाती हैं। कई बार ये भी देखा गया है अपनी ही इन्फॉर्मेशन कोई आदमी चेक करता है तो सरसरी नज़र से देख लेता है और फिर बाद में कोई गलती होती है तो फिर बाद में जब वो पता लगती है फिर उसको सुधरवाने के लिए जो है वो चार पाँच साल भी कम पड़ जाते हैं। तो इसलिए रजिस्ट्रेशन जब हो रहा हो, यानी कि आपको एनरोलमेंट नंबर जब मिल रहा हो, उस समय बस थोड़ी सी सावधानी अगर बरत लें, कॉलेज जाएँ और अपने इन्फॉर्मेशन डेटा को जो है वो खुद ही चेक करें तो सबसे बढ़िया वही रहेगा। तो इस वीडियो में मुझे इतना ही बताना था। मुझे उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। अगर कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी बातों का जवाब दें। और अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको मिलते रहें। मिलते हैं अब आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।